नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWZ World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे उत्तराखंड की खबरों की। श्रीनगर विधानसभा के अंतर्गत संयुग साल के ग्रामीणों ने मंत्री धन सिंह रावत का जमकर विरोध किया। ग्रामीणों का कहना है कि पांच साल में तीन मुख्यमंत्री, दो सांसद और दो विधायक आ गए, फिर भी उन्हें दो किलोमीटर रोड तक नहीं मिल पाई है। वर्षों से सड़क सुविधा से वंचित संयुग साल के ग्रामीणों का सब्र का बांध उस वक्त टूट गया जब स्थानीय विधायक धन सिंह रावत का क्षेत्र में दौरा हुआ और उन्होंने विधायक का रोड पर ही घेराव कर रोष व्यक्त किया। ये घटना लगभग शाम साढ़े तीन बजे की है, जिसमें बड़ी संख्या में गांव की महिलाओं और पुरुषों ने विधायक के काफिलों को सरकारी अस्पताल के पास रोककर विरोध प्रदर्शन जताया। ग्रामीणों ने बताया कि पिछले पांच सालों में उनके गांव में दो किलोमीटर की सड़क भी नहीं बन पाई है, जिस कारण आज भी बड़ी तकलीफों का वो सामना कर रहे हैं। लालकुआं उप जिलाधिकारी ऋषा सिंह के नेतृत्व में स्थानीय प्रशासन ने नगर की हाट बाजार में शिविर लगाकर 50 फड़ एवं ठेले वालों का कोविड 19 टेस्ट कराया। इसके अलावा क्षेत्र में बिना मास्क पहने घूम रहे लोगों को जागरूक करने के साथ साथ उन्हें मास्क वितरित किए तथा चालान भी किए गए। यहां उप जिलाधिकारी ऋचा सिंह, कोतवाल संजय कुमार और नगर पंचायत के अधिशासी अधिकारी राजू नबियाल और स्वास्थ्य विभाग के डॉक्टर लव पांडे के नेतृत्व में प्रशासनिक कर्मचारियों ने नगर के साप्ताहिक हाट बाजार में फड़ और ठेले लगाने वाले दुकानदारों का स्वास्थ्य विभाग के सौजन्य से कोविड नाइन्टीन टेस्ट कराने की प्रक्रिया शुरू की। लगभग तीन घंटे चले इस अभियान में 50 दुकानदारों का कोविड 19 टेस्ट कराया गया। इसके अलावा उक्त अधिकारियों ने हाट बाजार में आने वाले लोगों को बिना मास्क पहने बाजार में ना निकलने की सख्त हिदायत दी है। कई लोगों का चालान करते हुए उन्हें मास्क भी बांटे गए हैं। नगर निगम ऋषिकेश और नमामि गंगे प्रकोष्ठ उमंग हेमंतनी नंदन बहुगुणा केंद्रीय गढ़वाल विश्वविद्यालय श्रीनगर गढ़वाल के संयुक्त तत्वाधान उत्तराखंडी लोक विद्याओं पर केंद्रित कार्यशाला हिमालय निदाद का आयोजन किया गया। इस सात दिवसीय कार्यशाला का उद्घाटन नगर निगम की महापौर अनीता ममगई ने दीप प्रज्वलित कर किया। कार्यशाला का उद्घाटन करते हुए महापौर अनीता ममगई ने कहा है कि उत्तराखंड की लुप्त हो रही वादन कला की संस्कृति को जागृत करने के लिए यह अनोखी कोशिश है जो सराहनीय है और बल्कि अनुकरणीय भी है। लोक कला के संरक्षण के लिए किया जा रहा ये प्रयास कलाकारों का मनोबल भी लगातार बढ़ाता रहेगा।
देश के अनेक राज्यों से पेशवाई में अनेकों झांकियां पेशवाई की शोभा बढ़ा रही थी। वहीं पेशवाई में शामिल हुए स्वामी रामदेव जी महाराज, आचार्य बालकृष्ण जी मुनि। राज्य सरकार ने पेशवाई को भव्य रूप देने के लिए हेलीकॉप्टर से पुष्प वर्षा भी की। दो हेलीकॉप्टर निरंतर पेशवाई के ऊपर फूलों की वर्षा करते रहे। वहीं भूपेंद्र प्रकाश जी महाराज ने जानकारी देते हुए बताया कि आज बड़ा उदासीन अखाड़ा की पेशवाई हरिद्वार में निकाली जा रही है। इसमें सरकार की कोविड नाइन्टीन को लेकर गाइडलाइंस का पूर्ण रूप से पालन किया जा रहा है। चारधाम यात्रा शुरू होने को है। सरकार ने 30 अप्रैल तक यात्रा के कार्य पूर्ण करने के निर्देश दिए हैं। चारधाम यात्रा के लिए सड़क लगभग तैयार हो चुकी है। अब चिकित्सा, शौचालय और पीने के पानी की व्यवस्था कब तक होती है, ये काम हर जिले के अधिकारियों की जिम्मेदारी है। वो अपने क्षेत्र में कब तक करा सकते हैं, तमाम निर्देश जो हैं अधिकारियों को दिए गए हैं। मसूरी में पत्रकारों से वार्ता करते हुए मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने कहा कि प्रदेश के विकास के लिए कई महत्वपूर्ण फैसले लिए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि हाल ही में उनके द्वारा संवैधानिक पदों पर छोड़कर सभी दायित्वधारियों को हटा दिया गया। वहीं जल्द पार्टी के शीर्ष नेतृत्व और मुख्यमंत्री दोबारा से अध्ययन करके भाजपा के कार्यकर्ताओं को पद दिए जाएंगे। उन्होंने कहा कि पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत और वर्तमान मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत दोनों ही भारतीय जनता पार्टी के हैं। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री के फैसले को जनहित में बदला जा रहा है, क्योंकि जनता बदलाव चाहती है। नगर निगम क्षेत्र के वार्ड नंबर सैंतीस झंडी चौड़ में हाथियों ने देर रात को काश्तकारों की गेहूं की खड़ी फसल में जमकर उत्पात मचाया और कई बीघा गेहूं की फसल चौपट कर दी। लोगों ने वन विभाग से हाथी से सुरक्षा और उनके नुकसान का उचित मुआवजा देने की मांग की है। झंडी चौड़ क्षेत्र उत्तर प्रदेश की सीमा और जंगल से सटा हुआ है, जिस कारण आसानी से हाथियों का झुंड खेतों में पहुंच जाता है। स्थानीय लोगों ने कई बार इसकी शिकायत की है, लेकिन किसी भी तरह की कोई कार्रवाई नहीं हो रही है, जिससे ग्रामीण काफी परेशान है। देहरादून पहुंचे मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने बताया कि प्रदेश में वनाग्नि की बढ़ती घटनाओं पर काबू पाने के लिए केंद्र सरकार द्वारा दो हेलीकॉप्टर उपलब्ध कराए गए हैं। इस संबंध में उनकी केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से फोन पर वार्ता हुई है। केंद्रीय गृह मंत्री ने हर संभव सहायता के लिए आश्वासन दिया है। आवश्यकता होने पर एनडीआरएफ की टीमें भी भेज दी जाएंगी। उत्तराखंड की खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही। आप बने रहिए NEWZ World India के साथ।